नमस्कार में हूँ दिवा बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 17 अप्रेल दिन बुधवार खबर क्यों बरने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार की युवावने यूपी असी की परिक्षा में लहराया पर्चम आज है राम नौमी का तेहार बिहार के इन जबों पर गर्मी के दिनों पर घूमने का ले सकते हैं आनन केके पार्ठक में दिया नया आदेश यूपी और जारकर की पंद्रा रूटों पर वसूं का होगा परिचालन आपकी वोट नहीं देने पर करोरों रुपे हो सकते हैं बर्बाद दुकान दार के द्वारा जब्रन कैरी बैक के पैसे वसूलने पर मिल सकता है मुआपजा आईपेल दोजार चॉबिस में आज गुजरात और दिल्ली के बीच होगा मुकाबला अब चली बरते हैं बिहार के अब तक के 25 बरी ख़बक्यों और विस्तार से आर्पीएफ ने कॉंस्टेबल और एसाई के पदों पर निकाली भरती कॉंस्टेबल और एसाई के रिक्त पदों पर रेल्बेस सुरक्षा बल यानि आर्पीएफ दोरा भरते निकाली गई है Constable के लिए ये भरती 4208 पदों पर आई है और SI के 452 पदों पर निकाली गई है इस भरती के लिए आविदन प्रक्रिया 15 अप्रेल से सुरू है और आविदन करने के अंतिम तारिक 15 मई 2024 है एक जोको मिद्वारस के अधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आविदन कर सकते हैं Constable भरती के लिए मिद्वारों के आयू सीमा 18-28 वर्ष के बीच होनी चाहिए तो वही सम इंस्पेक्टर यान SI के पदों पर इस भरती के लिए मिद्वारों के आयू सीमा 20-28 वर्ष तक होनी चाहिए सेक्शनिक योगिता की बात करें तो Constable के लिए मिद्वारों को दस्वी पास होना जरूरी है तो वहीं SI के लिए किसी भी मानिता प्रयाप्त संस्थान से ग्रेजवेट होना जरूरी है इस भरती से संबंदित चटिक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसेट और अधिसूचना को देख सकते हैं बिहार के युवाओं ने UPSC की परेक्षा में लहराया पर जब संग लोक सेवा आयोग ने UPSC 2023 का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया है इसमें बिहार की युवाओं ने एक बार फिर से अच्छा प्रदर्सन किया है मालूम हो कि इस परेक्षा में लखनों के आधितिस रिवास्तर में पहला रैंक हासल किया है इधर बिहार के और अंगाबाद सदर प्रखन रस्तित ग्राम जम्हो निवासी विरुपाक्ष विकरम सिंग ने इस परेक्षा में 49 अस्थान हासल किया है गोपाल गंजले के हजियापुर के रहने वाले अनिकेत कुमाद दुबे ने 226 वा रैंक हासल किया है और अंगाबाद के ही रहने वाले डॉक्टर प्रिम टरकास ने यूपी अस्थी के इस परेक्षा में 677 वा रैंक हासल किया है जबकि नरकटिया गंज के रहने वाले सहनसास सद्दिकी ने परेक्षा में 762 वा रैंक हासल किया है इधर समस्तिपुर के सिवम ने इस परिक्षा में 19 वा राइंग हासल किया है फिलहाल ये इंकम टेक्स के परदादिकारी है आज है राम नॉमी का तेवहार बिहार के साथ साथ पुरे देशबर में आज राम नॉमी का तेवहार मनाय जा रहा है मालूमों कि याद 24 नॉमी भी है और इसे दिन भगवार नाम का जन्मोट सब मनाया जाता है इस साल बेहादी शोब योग में राम नॉमी मनाय जा रही है कहा जा रहे है कि इस बार राम नॉमी के मौके पर रभी योग बन रहा है आज के दिन राजे में पुलिस प्रशासन अलर्ट मोल पर है कई जलों में अलर्ट जारी किया गया है पटना सहीत अन्य जलों में अतरेक्ट पुलिस बलकी तैनाती की गई है आपको बठा दilly की सोभह यात्रा और जुलूस के दोरान मीडियोग्राफी होगी और थाना अस्तर पर मॉनेटिंग की जाएगी इंटरनेट मीरिया पर भी पहरा दिया जाएगा और भरकाओ पोस्ट करने वारों पर कारवाई की जाएगी बिहार के इन जगों पर गर्मी के दनों में घुमने का ले सकते हैं आनंद अगर आप बिहार में ही रह कर एक से बढ़कर एक ट्राकर्टिक जगों का गर्मी में आनंद लेना चाते हैं तो आज हम आपको बताएंगे बिहार में मौझुद कई जहर्णों और कुंड के बारे में इस कुंट को लोग धुआ कुंट ज़र्ना के नाम से भी जानते हैं। चिल चलाती गर्मी में यहां की ठंडी हवा सुकुन का एहसास करवाती हैं। इसके बाद बाद करते हैं कसिस वाटर फॉल के बारे में। यह ज़र्ना रोहताज जलेक के अमजोर पंचायत में इस्तित हैं। इन जगों पर आप अपनी सुकुन भरी गर्मी की छुटियां मना सकते हैं। केके पाठक ने दिया नया आदेश। सक्षा विभाग के अपर मुक्य सजीव के के पाठक ने अब नया आदेश दिया है। ग्रिस्माव कास के दौरान सभी सक्षक को और उनके उपस्तिती पंजी की तस्वीर नोट कैम से ली जाएगी। स्कूलों की प्रधान अपने संबंधित प्रक्षंड के हम के वाच्चप ग्रूप में भेजेंगे। आपके वोट नहीं देने पर करोरों रुपए हो सकते हैं बरबाद। चुनाव आयोग के द्वारा लोगों को मतदान करने के लिए कई तरह के प्रयास की जा रहे हैं। मतदान की प्रतीसत को बरहाने की कोशुस की जा रही है। इसी करी में ये जानकारी सामने आई है कि आयोग की ओर से मतदान में करोर रुपए खर्च की जाते हैं। 21,56,048 मतदाताओं पर किये खर्च को देखें तो एक वोटर पर 55,64 रुपए खर्च की जा रहे हैं। इसमें अगर 50 प्रतीसत वोटर की ओर से मतदान नहीं किया जाता है तो काफी जादा रासे खर्च होती है। चुनाव आयोग की ओर से कहा गया है कि इस बरबादी के जिम्मेदारी सभी को लेनी होगी। इसलिए अधिक से अधिक लोगों को मतदान के लिए जागरूप करना होगा। इस बार की लोगसवा चुनाव में आप वोट डालने को लेकर वोट चाहिद है या नहीं। आप अपना जवाब हमें मारे कॉमेंट सुक्स अंबॉक्स में लेकर जरूर बताएं। बिहार के जिलों में मलेरिया दिवस पर कई गतिविदियों का होगा आयोजन। अंतर विभागें बैठकों का भी आयोजन किया जाएगा। इसके थे तो भोगताओं के हितों की रक्षा की जाती है। ग्रहांक को अगर नुकसान पहुचाने वाली चीजे मिलती हैं तो वो नई चीजों की मांग कर सकते हैं। ग्रहांकों के पास पक्ष रखने का भी अधिकार है। ग्रहांक से कैरी बैक के पैसे वसूले जाने पर इसकी सिकायत करने पर भोगता फोरम कंपनी पर जुर्माना लगा सकता है। वेबसाइड एक्रिटी फियस लेस लेस कंजूमर हैर्पलाइन डॉच योवी डॉट आइन पर सिकायत किया जा सकता है। और दोगिक छेतर में एक लाग पचास जार वर्ग फीट के प्लग एंड प्लेस सेड के लिए आविदन किया है। इससे दोहजार सेदिक लोगों के लिए रोजगार के अफसर खुलेंगे। बिहारी पहचान में आजब बात करेंगे जान की वललव सासरी के बारे में। ये एक हिंदी और संस्कृत के कवी लेखा कौर आलोचक थे। इनका जन बिहार के गया जिले में मैगरा गाउ में 5 फरवरी वर्स 1916 में हुआ था। इन्हें इनकी सरानी कारियों के लिए पदम स्री से भी सम्मानित किया था लेकिन इन्होंने इस सम्मान को लेने से हिंकार कर दिया। उत्रपदे सरकारे में भारत भारती पुरसकार से सम्मानित किया था। इनकी गिंती ऐसे कवियों में होती है जहां कवियों को उनके हिंदी कवता के लिए काफी मान सम्मान मिलता है। इनके प्रसत कावे संग्रा में बाल लता, अंकूर, तीर तरंग, सिप्रा, आदी सामिल है, वही नाटक में देवी जिंदगी, आदमी और नील जीर, इसके अलावे पन्यास में दो तिनकों का घोसला, अस्वबुद, काली दास, चानक के सिखा, आदी सामिल है, 7 अप्रेल वर लोकसभा का चुनाब होने जा रहा है, मातर दो दिन में पहले चरन का चुनाब होने वाला है, मालूम हो कि साथ चरनों में ये चुनाब होगा, इसके लिए राजिके 77,319 बूतों पर वोटरों को गर्मी से बचाने के लिए प्रबंध किये जाएंगी, लोगों को सभी आव मतदाताओं के लिए बैठने की व्यवस्ता ही जाएगी, हीट वेप को लेकर दबाओं का भी प्रबंध किया जाएगा, गर्मी से बचने के लिए तमाम तरग के इंतिजाम किये जाएंगी, यूपी और जारकन की 15 रूटों पर बसों का होगा परिचालन, यूपी और जारक जारकन के 10 रूट को चुना गया है, राजसरकार ने पहले ही इसके लिए हरी जंडी दे दी थी, इसके बाद अब परिवान विभाग ने इसके लिए व्यापक कारे यूजना को तयार किया है, जारकन के लिए 60 बसों को चलाने की यूजना तयार की जा रही है, वहीं आने व जोरकपूर है वहीं जारकन के लिए जिन रूटों से बसों का संचालन होगा उनमें पटना राची, पटना टाटा, पटना हजारी बाग, नवादा हजारी बाग, पटना डाल टेन गंज, गया हजारी बाग, गया राची, नवादा राची, नवादा गिरी जी, सीता मरी परहाई के लिए लोन लेने से पहले बेस्ट बैंक के लिए जानकारी परहाई के लिए लोन लेने से की कई लोगों को जरुवत पड़ती है लेकिन किन बैंकों में सबसे सस्ता लोन ओफर किया जा रहा है इसकी जानकारी लेना बहुत ही जरूरी है जानकारी के अनुसार सबसे कम दर पर S.V.I. की और से एजुकेशन लोन दिया जा रहा है परहाई के लिए लोन पर बैंक की सालाना ब्याजदर 8.55% से शुरू हुई है S.V.I. में 50 लाग तक के लोन के लिए अपलाई किया जा सकता है इसमें 20 लाग रुपे तक के लोन के लिए कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं होती है इधर बैंक आफ वरोदा 6.75% की दर से परहाई के लिए लोन ओफर कर रहा है ID.BI बैंक सबसे सस्ता अजुकेशन लोन उपलब्द करवा रहा है ये प्राइबिट बैंक 6.75% पर लोन उपलब्द करवा रहा है किसानों की आए में स्वीट कॉर्ण से होगा इजाफा किसानों की आए में स्वीट कॉर्ण से बरहोतरी होगी ये किसानों की आमदनी बरहाने में सक्षम है रभी के मौसम में इसकी खेती की जाती है ये किसानों की आय को बरहाने में सक्षम है। किया जा रहा है प्रदेस में इस दिन गर्म और आदर मौसम को लेकर जारी हुआ अलर्ड बिहार में अधिक गर्मी के कारण लूग की इस्तिति देखने को मिल रही है प्रदेस में कई जिलों का तापमान 40 जिग्री पार कर गया है आने वाले कुछ दिनों तक भी भिस्तन गर् से 44 डिग्री और नियुतम तापमान 22 से 24 डिग्री और कुछ जगों पर 24 से 26 डिग्री तक रहने की बात कही गई है जमूई लोगसबा छेतर में पहले चरन के चुनाब से पहले भारी मात्रा में सराब बरामत किया गया है मुंगेर पुलिस ने पिक अप वैन में तहकाने बना कर लाए जा रहे भारी मात्रा में विदेशी सराब को बरामत किया है जबकि पुलिस को देखकर पिक अप चालक मौके पर ही फडार हो गया जमुई लोगसभा छेटर के तहट आने वाले मुंगेर जिला के तारापुर विधान सभा के कंगरामपुर पुलिस ने एक चेकिंग के दोरान एक पिक अप वाहन से 41 कार्टन सराब को बरामत किया है इसकी कीमत करी 5 लाग रुपे से उपर आकी जा रही है पुलिस इस मामल प्रचार किया ऐसी करी में पिये मोदी का फैन लोगों के बीच गया में लोगों के आकरशन का केंद्र बन गया असोक सहनी मुंबई से गया पिये मोदी को चाय पिलाने के लिए पहुँचा था ये चाय बेचकरी अपने परिवार का भरन पोसन करता है पिये मोदी के फैन न से भारत में घूम रहा है इसका मकसद प्रधान मंत्री को एक कप चाय पिलाना है इसने अपने पूरे सरीर पर पीम के समर्थन वाली तस्वीर भी बना रखी है सेख पूरो और नवादा में तेजस्वी आदव ने जनसवा को किया संबोधित विहार विधान सबा के नेता प्रतिफक तेजस्वी आदव ने सेख पूरो और नवादा दोनों जगर जनसवा को संबोधित किया है इस जोरान वियाईपी के उमेदवार मुके सहनी भी तेजस् सोचल मीरिया पर इसे संबंदित पोस्ट भी सेयर किया है और लिखाये कि उन्होंने सेख पूरा में जमुई लोकसभा प्रत्यासी अर्चना अभीदा से लोकसभा प्रत्यासी स्रवन को स्वाहा जी के पक्ष में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। जनता बीजेपी के जूट, जुमलो और वादा खिलाफी से तंग आ चुकी है। गरीबी महंगाई बेरोजगारी चरम पर है। बीजेपी सम्विधान और लोकतंत्र समाप करने की बात कर रही है। बिहार की नियाए प्रिये जनता इन्हें करा सबक से खाएगी। फूट फूट कर होने वाले राज़त सांसत को AIMIM ने दिया ओफर्ट। आदिल हसन ने राज़त सुप्रीमो लालु यादव पर जमकर निसाना में साधा है। साथ ही कहा है कि वो मुसल्मानों की लीडर्शिप नहीं चाहते हैं। इन्होंने सरफराज आलम की पार्टी में स्वागत किया है। टिकट कटने के बाद अस्विनी चौबे ने पियेम नरेंदर मोदी से की बाद। अक्सर से सांसोद और केंद्री मंत्री अस्विनी चौबे ने पीम नरेंद्र मोदी से बातीत की है। दरसल गया में बीते दिन पर धान मंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे थे। यहां पर अस्विनी चौबे ने पीम मोदी का मंच पर स्वागत किया। वहीं पीम रेंद्र मोदी ने अस्विनी चौबे को अपने पास बुलाया और बात चीत की। पीम ने अस्विनी चौबे की पीट भीटो की मंच पर अस्विनी चौबे ने इस बात का संकेत दिया है कि वो पीम के सिपाही और उनके साथ ही रहेंगे। दोनों साथ में एक जूटता का संदेज दिया, साथ ही बखसर में बिगर रहे चुनाविस अंकेत को साधा है. आरजदी नेता ने जहनजारपुर की लोगसवा सीट से चुनाव लने का किया अलान. बिहार में महागडबंदन में हुए बटवारे के बाद जहनजारपुर की लोगसवा सीट मुके सहने की पारटी वियाईपी के हिस्से में आई है. वी आईपी ने सुमन कुमार को अपना प्रत्यासी बनाया है सेबी जहनजारपुर की लोकसभा सीट से टिकेट कटने के बाद राज़त के नीता गुलाब यादम ने यहां से चुनाब लने का एलान किया है उन्होंने कहा है कि उनके साथ महा गडबंदर में विश्वास गहात हुआ है बहारी व्यक्ति को टिकेट दिया गया है उन्होंने कहा है कि वो हर हाल में यहां से चुनाब लरेंगे और 18 अप्रिल को नावंकन भी करेंगे हालांकि उन्होंने इस बात का इला नहीं किया है कि वो किस पाइटे से चुनाब न रहेंगे KBC 16 सीजन में वापसी के लिए तयार KBC 16 सीजन में वापसी के लिए तयार है इसके लिए 26 अप्रेल से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया सुरू होगी महान अभिनेता मिताब बच्चन ही इसे होश्ट करने वाले हैं मालूमों कि ये टीवी सो को भारते दर्सक होग पसंद करते हैं और ये भारते टेलिविजन पर सबसे अधिक पसंद किया जाने वाले सो में से एक है सभी आई उवर्गी के दर्सक इस सो का आनंद लेते हैं कौन बनेगा करोरपती की ओर से अपना पहला प्रोमो भी जारी कर दिया गया है इसमें महानायक होट सीट पर बैठे हुए नजर आ रही है आईपेल 2024 में आज गुजरात और दिली के बीच होगा मुकाबला आईपेल 2024 में आज गुजरात और दिली के बीच मुकाबला होगा गुजरात टाइटन्स अपने होम ग्राउन में दिली कैपिल से भिरने वाली है एहमदाबाद की नरेंदर मोदी स्टेडियम में इंडियन प्रीमियर लिग 2024 का 32 मैच खिला जाएगा आपको बता दे कि दिली की टीम ने अब तक अपने 6 में से 2 मुकाबले में जीत हांसल कर सकी है जबकि गुजरात टाइटन्स ने 6 में से 3 मुकाबले में जीत दर्ज की है ऐसे में दोनों ही टीमों के बीच इस मुकाबले को काफी एहमाना जा रहा है दोनों ही टीम इस मुकाबले में जीतने के इरादे से उतरेगी आपके अनुसार आईपिल 24 में दिली और गुजरात की टीम में किसके टॉप 4 में पहुँचने की समभाब ना है आप अपना जवाब हमें मारे कॉमेंट सेक्षन मॉक्स में लिक कर जरूर बताएं कई कारणों से दर्जय भारत के टिहास में आज की तारीख आज के दिन वर्स 1975 में भारत के दूसरे राज्ट पधी सर्वापली राधा कृस्नन का नधन हुआ था आज के दिन वर्स 1983 में भारत ने SLV 3 रॉकेट लॉंच किया था इसने भारत में अंत्रिक्ष यूक की शुरुवाद की थी इस पर योजना के अध्यक्स ता एपीजी अब्दुल कलाम ने की थी आज के दिन विस्व हीमोफीलिया दिवस मनाते हैं आज के दिन वर्स 2008 में भारत और ब्राजील के भी चार महत्वपुल समझहोते पर हस्ताक्षर हुए थी आज के दिन वर्स 1756 में भारते कमंडर धीरन चन्ना मलाई का जन्व हुआ था आज के दिन वर्ष 1961 में भारते खिलारी गेट सिर्थी का जन हुआ था वाट्षप पे होंगे कई बदला यूजर्स को अब वाट्षप में बदला बदला सा नजर आने वारा है मालूमों कि करूरों लोगे सैप का उप्यो करते हैं वहीं वाट्षप का नया अपडेट आपके लिए काम का हो सकता है कंपनी एक साइबर डिजाइन इंटरफेस को लेकर आ रही है इससे लोगों के लिए कई ज़रा के विकलप बदल जाएंगे चैट से लेकर स्टेटस चेक करने का तरीका अब लोगों के लिए बदल जाएगा वाट्षप अपने यूजर्स के लिए साइड बार डिजाइन इंटरफेस को लेकर आ रही है इसका मतलब है कि सारी ऑप्सन टॉप बार में दिखने की जगास साइड में नजर आएंगे मालूमों की यूजर्स के लिए वाट्से फ्रेंडली इंटरफेस लेकर आ रहा है हम प्रेजिदिन आपसे प्रांच ऐसी जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बिपेस से बिहार पुलिस दरोगा समित ऐसे सी जैसे अने प्रदोगी परेक्षाओं में काम आएंगे सवारे तिहास, पिहारे स्पेसल, विज्ञान, करेंट अफेट्स और भुगोल से रहेंगे पूछेगे पांच सवालों में आपने कितना सही हुता दिया है हमें कॉमेंट करके जरू बताएं तो हमारा पहला सवाल है हाली में उत्रप्रदेशी कहां स्काई वक क्बात ब्रीज बनाये गया है अपसेन घेघ है मुड़ा ऑपसेन बैज आपसेन बी है कानपूर ऑपसेन रहे हैं इसका सही जरुतर आपसेन है ठेच्वारे है इसका सहींतर है मध्यप्रदेश हाले में किसे राश्ट्य न्याएक अकैर्मी का प्रमुक नियुक्त किया गया है Option A है अमित कोयल Option B है निरुद बोस Option C है महेश कुमार Option D है हरेंद्र सिंग इसका सहींतर है निरुद बोस किसने कुबर सिंग की सेना को पूरी तरह से पराजित किया था Option A है थामर सियंग Option B है विसंट आयर Option C है विलियम टेलर Option D है हीूग रोज इसका सहींतर है विसंट आयर किसान सत्यागरा समाचार पत्र किसकी बुलेटिन थी Option A कॉंग्रस की Option B है जमिनदारों की Option C अंग्रेजों की Option D है कम्यूनिस्टों की इसका सहींतर है कॉंग्रस की बीटे दिन हमाद आरा पुछे गया सवाल का आपने को में से बहुत सारे लोगों ने पना जवाब हमें मारे कॉमेंट सेक्षन वॉक्स में लिकर दिया थे जिन्होंने वाद आरा पुछेगा सवाल का जवाब दिया उनके नाम है अगर आप फेश्बूक से देखने हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद